इतनी information मुझे पढ़नी नहीं है, मुझे बस इसकी summary चाहिए, तो मैं इसे copy करूँगा, और Resumer में जाकर यहां पे पेस्ट करूँगा, यह इसकी summary निकालना चालू करेगा, और इतना बड़ा paragraph पढ़ने से अच्छा वो कहता है, इतना ही पढ़ो, PDF Editor मिलता है, PDF Merger मिलता है, मतल सबसे पहले स्क्रीन पे आईए, यहां पे मैंने विजट करके रखिये, Resumer.com, अब यह काम क्या करता है, मैं आपको explain करता हूँ, basically अगर मेरे school या college के जमाने में होता, तो मेरा बहुत सारा time बच जाता है, कैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहां पे आईए, suppose मैंने Google पे सर् पेस्ट करूँगा, पेस्ट करने के बाद, Resumer बटन यहां पे आपको दिखाई देगा, जो कि मैं focus करता हूँ, focus दिखिए, right, Resumer बटन पे आप click कीजिए, जैसे आप यहां पे Resumer पे click करेंगे, यह इसकी summary निकालना चालू करेगा, और इतना बड़ा paragraph पढ़ने से अच्छा वो कहता है कि इतना लें, पढ़ने से आप इतना ही पढ़ो, जो कि आपके काम का है, right, उसमें से काम की चीज़े उठा के वो यहां पे आपको लाके दे देगा, तो अगर आप Google पे सर्च करते हो और ऐसी information आपके साथ धेर सारी पढ़ी है, तो आपको इतना पढ़ना नहीं है, तो आप उसे resmark कर लो, काम की वेबसाइट है, टाइम बचाने वाली है, तो आप बढ़ते हैं, वेबसाइट नमबर टू की तरफ, यह वेबसाइट है, mathwait.com, जहाँ पे maths का solution, फटा-फटा मिलने वाला है आपको, कैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए, तो 2x और प्लस कसाइन दे रहा हूँ, 4x is equal to, मैं दे रहा हूँ, 18, तो मैं x की value लेना चाहता हूँ, 2x plus 4x is equal to 18, तो मुझे x की यहाँ पे value निकालनी है, तो मैं यहाँ पे यह जो arrow दिखाए दे रहा है, यहाँ पे focus करता हूँ, यह दिखिए, तो यहाँ पे मैं click करता हू और वो पूछ रहा है कि भाई evaluate करना है, solve for x करना है, क्या करना है, तो आप यहाँ पे solve for x कर दीजिए, तो x की value वो यहाँ पे निकालके देगा आपको, x is equal to 3, दिखाए दे रहा है, तो 2x plus 4x is equal to 18, solve for x is equal to x is equal to 3, मैंने solve for x किया, x की value मुझे चाहिए थी, तो इस तरह सी website problem solve करती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, डेर सारे mathematical symbols आपको मिलेंगे, जिसके जरीए आप mathematical calculations कर सकते हैं, तो यह website number 2 थी, अब website number 3 की तरह बढ़ते हैं, अब तीसरी website बताने से पहले मैं आपको बताओ, कि यह website उनके लिए है, जो ढूणना चाहते है, पिछले साल के questions paper, जैसे कि आप Mumbai University में पढ़ रहे हैं, डेले University में या जो भी university है, आप CVSC board में पढ़ रहे हैं, तो आप चाहते हैं कि last year में जिन्नों ने exam दिया था, उनके papers क आपको बहुत वक्त लगता है, जाके यह book खरीदो, वो book खरीदो, आप करने के ज़रूद नहीं, यह website के जरीए आप ढूंड सकते हैं, मैं बात करो पिछले year की question paper की, इस year की question paper तो आपको खुद में लेंगे, वो नहीं आएंगे, राइट, वो मिल गए तो फिर exam दे के मतल अबी क्या, तो फिलाल तो मैं यहाँ पर दिखाता हुई, इस website को मैंने विजिट किया, doccity.com नहामे उसका, और यहाँ पर सर्च करना है, जैसे मैं सर्च कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ, यहाँ से आप इन पेपर्स को पीडिया फॉर्माट में डाउनलोड करके देख सकते कि कौन कौन सी क्वेशन पेपर आये थे, यहाँ पर डॉक्यमेंट्स, औल क्वेशन भी दिये गए है, तो काफी इंट्रेस्टिंग वेबसाइट है, मेरे नजर से, doccity.com, वेबसाइट न होती है, उनके क्वेशन के बारे में जानना है, उनके क्वेशन के प्रैक्टिस करना है, तो इस वेबसाइट पे आईएगा, वेबसाइट का ना में LearnMoreIndia.in, जहाँ पर आपको धेर सारे computer tips सीखने मिलेंगे, यहाँ पर देख सकते है computer tips है, यहाँ पर आपको मिलेंगे, शॉटकट कीज भी आपको यहाँ पर मिलेगी, PDF के साथ, computer की शॉटकट कीज मिलेगी, MS Word, Excel, Photoshop, सब की शॉटकट कीज यहाँ पर आपको मिल जाएगी, जो की PDF डाउनलोड के साथ, अवैलेबसाइट के उपर, और साथी में online टेज जैसे, MS CIT हो पर क्लिक कीजिए, और Excel के सारे धेर सारे टीप्स यहाँ पर आपको देखने ही मिलेंगे, अलग-अलग टैप के अंदर अलग-अलग information यहाँ पर अवैलेबल है, learnmoreindia.in नाम की website ज़रूर फीजिट कीजिए, और इस website की खास बात यह है, कि यह website हमारे team ही manage कर रही है, हमने यह website को आपके लिए यहाँ पर बनाया है, जहाँ पर धेर सारी information आपको घर बैटे बैटे, computer के बारे में सीखने मिलेगी, फिलाल website नमबर 5 की तरफ बढ़ते हैं, और यह पाच्वी website भी computer students के लिए है, जी हाँ आप मैंसे बहुत सारे student ऐसे होंगे, जिनको अपना computer typing का speed ब बढ़ गया, तो वैसी अगर आपको typing की speed प्रैक्टिस करनी है, step by step तो आपको इस website को विजिट करना चाहिए, अपने computer में, जिसका नाम है ratatype.com, मैं computer की बात कर रहा हूँ, क्योंकि mobile पे तो typing speed सब का fast ही होता है, क्योंकि chatting कर करकर हम fast बन चुके रहे हैं, लेकिन computer पे typing speed यह इस website पे अगर आप regular 20-30 days प्रैक्टिस करते हैं, तो आपका typing speed definitely boost होने होला है, और साथ ही में typing के बारे में मैंने already एक वीडियो बना था, जिसमें मैंने typing tips explain की थी, उसका वीडियो लिंक मैं आपको description में दे दूँगा, check कीजिएगा, जरूर, अब बढ़ते हैं, next website की दरब तो पिछले website में मैंने आपको बताई की typing speed कैसे बढ़ाया जाता है, लेकिन अगर हिंदी में type करना होता है, तो कैसे type करें, ऐसा सवाल बहुत सारे लोगों का रहता है, तो यहाँ पे आप विजिट कर सकते है, indictyping.com भी website, जहाँ पे आपको हिंदी में type करना है, मराटी मे type करना है, तेलगों में type करना है, यहाँ पे इस website में धेर सारी languages के tabs available है, जैसे आप विजिट करो के आपके सामने यह दिखाए दे रहा है, जैसे मैंने यहाँ पे type किया कैसे हो आप, तो यह देखे, हिंदी में जो मैंने type किया कैसे हो, आप वो हिंदी में यहाँ पे type होके आज चुका है, वैसे आप अलग-अलग languages में भी कर सकते हैं, और यहाँ से content आप copy भी कर सकते हैं, या फिर export as a file पे click करके, इसे notepad में export करके भी ले सकते हैं, तो आपको अगर हिंदी type करना है computer में, तो आपको हिंदी सीखने के भी ज़रूरत है नहीं, directly convert वाला tool यूज कर स कर दो, next website is whiteboard.com, W-I-T-E, whiteboard.com, यह website students के लिए और teacher के लिए बहुत useful है, कैसे मैं आपको दिखाता हूँ, जब इस website पे आप visit करोगे, कुछ इस तरह का interface आपके सामने आएगा, यहाँ पे नीचे pencil option मिलता है, text type करने के option मिल रहा है, line draw करने के option, eraser, color change करने के लिए option मिल रहा अब मेरी drawing इतनी अची नहीं है, लेकिन मैंने कुछ यहाँ पे draw किया, और draw करने के बाद, यहाँ पे right side में आपको एक share button मिल जाता है, इस पे click करने के बाद, यहाँ पे इस board की link copy हो जाते हो, यह copy link आप किसी के साथ WhatsApp पे share करते हो, यह फिर कोई भी medium से आप share करते हो, इस drawing में कुछ और draw कर सकता है, यहाँ पे जो भी draw करोगे उसको लायू दिखाई देगा दोस्तों, याद रखिए, तो यह एक interesting website है, students के लिए, teachers के लिए कुछ पढ़ाना रहेगा, अपने students को, या फिर दो friends को कुछ आपको एक दूसरे को explain करने रहेगे चीजे, तो आप य सारी का नाम है, abcdpdf.com, जहाँ पे pdf editor मिलता है, pdf merger मिलता है, मतलब pdf को merge कर सकते है, compress कर सकते है, split कर सकते है, pdf to word में convert कर सकते है, pdf to excel, pdf to ppt, अब बस मैं जादा नहीं बोलूँगा, लेकिन या पे screen के ओपर डेर सारी चीजे मिल रहे ही, जो की all-in-one pdf का solution यहाँ पे abcdpdf.com, जियां दोस्तों, अगर आप pdf के साथ daily कुछ काम करते हैं, daily नहीं हमारा काम होता ही है, अगर आप computer user है, आप student भी हो, तो आपके साथ pdf, आपके पास बहुत सरी pdf अलग-लग आ चुकि एक ही subject की, तो आप उसे merge कर सकते, आप उन्हें compress करके रख सकते, आप उन्ह एक्ष वेबसाइट की तरब बढ़ते हैं, अब कही सारी बार क्या होता है, कि हमें बहुत सारी topic के बार में research करना होता है, जैसे मुझे भी Excel में बहुत सारी चीज़े research करनी होती है, या फिर मैं जो भी चीज़े नहीं सीखता हूँ, उस क्या research मुझे Google में करना पड़ता है लेकिन Google में मुझे exact चीज़े नहीं मिलती है, exact information नहीं मिलती है, तो Google ने उसके लिए और एक platform launch किये, आपको नहीं पता, चलिए हमें बता देता हो, नाम है scholar.google.com, यह website Google का ही, मतलब यह Google का ही platform है basically, scholar.google.com पे जाएए और यहाँ पे आप सर्च कीज़े से आपको जो भी स search करना है, मुझे Excel VBA के बारे में study करना रहता है बहुत बार, तो मैं Excel VBA programming यहाँ पे enter करूंगा, तो इससे related जो Google पे book available है, वो आपको यहाँ पे बिलेगे, Google यहाँ पे अनाफशनाफ चीज़े नहीं दिखाता, मतलब जादा तर advertise वगरा यहाँ पे starting में नहीं दिखाता है Google scholar के उपर, बाकि आप Google पे जाके देखोगे, तो ज़्यादा advertise यह वो चीज़े आती रहती है, और यहाँ पे मुद्दे की बात आती है, तो google scholar.com पे चाहिए, और यहाँ पे आप book लेना चाहते है, किसी भी सबजे का, तो यहाँ पे देखे, Excel VBA programming book यहाँ पे लिख क्या रह होते हैं, बहुत सारी बार, बहुत सारी चीज़ों का solution हमें डूनना होता है, और वो solution अगर आपको एक जगा पे मिले तो सुने पे सुआ आगा, उसके लिए आपको विजिट करना होगा, all form alpa.com याद रखिए, यह website मैंने विजिट की है, और उसका interface कुछ इस तरह से मिल र personal health के बारे में जानना चाते है, personal finance के बारे में जानना चाते है, तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, तो इस website पे आपको मिलेगी धेर सारी चीज़े, यहाँ पे एक ही जगा पे, wall form.com, wall form alpa.com यह website आपको देती है, धेर सारी problem का solution, तो यहाँ पे search बार भी दिया है, यहाँ आप आपको बताओ कि website जो है, यह मैंने डिजाइन की है, आप सभी लोगों के लिए और यह website का link मैंने description में दिया है, जिस पे आपको मिलेंगे ISO certified courses, गर बैटे बैटे सीखने का मौका, जी हाँ यह premium courses है, क्योंकि यहाँ पे आपको certificate भी मिल रहा है, plus without advertised courses सीखने मिलेंगे, जब तब आप सीख सकते हैं, गर बैटे बैटे, तो इस मौके को हाथ से मच जाने, दो स्क्रीन के उपर आपको courses दिखाए दे रहे, जो courses बहुत ही कम पीज में, आपके लिए उपलब्द करके मैंने दिये हैं, तो फिलाल तो यह थी, गेर आप website आज की, और वीडियो अच्छे लगाए तो लाइक शेर और कमेंट कीजिए, मैं में लोगा कुछ और इंट्रेस्टिंग वीडियो के अंदर नेक्स्ट मंडे 5 पीम, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रही है, सीखाते रही है, और चैनल पे नहे हो, तो सब्सक्राइब कर किजाईए, बाई बाई बाई